Welcome Amar sir YouTube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। आज का एपिसोड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। SBI Clerk Mains exam के लिए आपके पास 10 डेज का टाइम है। इसके लिए मैंने जो स्ट्रैटेजी बनाई है जबरदस्त है। लास्ट ईयर के पेपर का एनालिसिस, कट ऑफ, किन चीज़ों पर जोर देना चाहिए और किन पर नहीं। असल में स्ट्रैटेजी तो बनती ही है, हर एग्जाम के लिए मैं भी बनाता हूं, लेकिन चूंकि रिजल्ट तुरंत निकला है और 10 डेज का टाइम है आपके पास, तो मैंने इसके पीछे काफ़ी मेहनत की और ये मेहनत आपको नज़र आएगी इस वीडियो में। कुछ एक्सक्लूसिव चीज़ें जिनका ध्यान यदि आप रखेंगे तो इस एग्ज़ाम के लिए जो टाइम 10 डेज का है उसको स्टडी के ख्याल से, चांसेस के ख्याल से आप मैक्सिमाइज कर पाएंगे। देखिए, मैं साइंटिफिक स्टडी करने जा रहा हूं, इंग्लिश हिंदी दोनों में है, मौजूद है। बात करता हूं सबसे पहले, ये एक टेबल है जिसमें मैंने एनालाइज किया। इस टेबल को देखिए, अभी जो रिजल्ट निकला है SBI Clerk Mains के लिए, तो उसमें जो प्री का कट ऑफ है वो ये है 2020 में, जो फरवरी में एग्जाम हुआ था। लेकिन लास्ट ईयर में प्री और मेन का जो कट ऑफ है, प्री का और मेन का जो कट ऑफ है, उसका मैंने टेबल बनाया है। आप देखिए, लास्ट ईयर इसलिए दोनों प्री इसलिए कि आपको थोड़ा कंपैरिजन करने में सुविधा होगी। मैं क्या दिखाना चाहता हूं इसके माध्यम से कि देखिए, हाईएस्ट कट ऑफ वाले, लोएस्ट कट ऑफ वाले कौन से स्टेट हैं, क्या कट ऑफ है, देख लीजिए। तो मेन के एग्जाम के लिए प्रेशर भी थोड़ा कम हो जाएगा। यही मकसद है दिखाने का। आप देखिए, लास्ट ईयर जो मेन का है, यानी इस, इस साल जो आप मेन देने जा रहे हैं, ये टॉप 5 स्टेट्स हैं, टॉप कट ऑफ्स हैं लास्ट ईयर के। यानी अभी जो आपको पढ़ना है तो इनको ध्यान में रख के पढ़ना है। यही नहीं रहेगा, लेकिन ये ट्रेंड बताता है, इसके आसपास रहेगा। तो इस पर हम लोग बात करेंगे। और सबसे कम जो कट ऑफ रहा है वो ये आसाम, कर्नाटका, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात और उड़ीसा, ये 6 स्टेट्स का 2019 में मेंस में ये मिनिमम कट ऑफ था और ये मैक्सिमम कट ऑफ था। ठीक है, प्री में जो कट ऑफ होता है, मेन में होता है, इसमें थोड़ा अंतर होता है, ये भी दिखाना है ताकि स्टेट को लेकर के आपको ज़्यादा टेंशन ना हो।
तो ये जो मेन लास्ट ईयर हुआ उसका जो प्री हुआ था, तो जो लोएस्ट कट ऑफ है वो तो ठीक है, वो तो लगभग वही है, जो प्री में है वही मेन में है 2019 में, और 2020 में भी आप देखेंगे वही है। लेकिन जो हाईएस्ट कट ऑफ है इसमें काफी चेंज है। आप देखिए टू स्टेट का तो चेंज नहीं है, यानी हरियाणा और पंजाब हमेशा से हाईएस्ट कट ऑफ वाले स्टेट्स रहे हैं। लेकिन उसके बाद देखिए हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, आंध्र प्रदेश जो ये लास्ट ईयर टॉप में थे, मतलब उसके बाद थ्री, थ्री स्टेट्स हैं, लेकिन लास्ट ईयर जो प्रीलिम्स में थे उसमें अलग है। देखिए चंडीगढ़, चंडीगढ़ का अभी का ये डेटा अवेलेबल नहीं है, नहीं तो उसका ऊंचा ही रहेगा। और उत्तराखंड प्री में, और उत्तराखंड का इस बार भी सबसे ज्यादा कट ऑफ में शामिल है। देख रहे हैं ये मैं अभी ये इसलिए दिखाना चाहता हूं कि आपको मार्क्स कितना लाना है। हाईएस्ट पकड़ लीजिए तो 103.25 आउट ऑफ 200, ये सभी तो प्री का है तो 100 में है और ये मेन का है, यानी ये कट ऑफ जिससे आप, जिससे आप क्वालिफाई करेंगे 103.25, तो एक तरह से समझ लीजिए कि आप 52%, जल्दी बोलिए 52%, 104 समझ लीजिए, हाईएस्ट समझ लीजिए 104 समझ लीजिए, आपका टारगेट क्या होगा। यानी प्रेशर काफी कम हो जाता है ये फील करके कि ये जो कट ऑफ मेंस का रहा है वो 103.25 हाईएस्ट है। कई और चीजें हैं जिन पर मैं बात करने जा रहा हूं, यानी 200 मार्क्स में आपको मैक्सिमम अगर किसी स्टेट का है तो 103.25 पर फाइनल सिलेक्शन होना है। थोड़ा वेरी करेगा तो इसी के आसपास रहेगा। अब इसके लिए स्ट्रैटेजी पर मैं बात करता हूं, ठीक है। आप देखिए, हम्म, आपका जो एग्जाम है उसके इंस्ट्रक्शन में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, इसलिए मैंने उनको नोट किया कि देखिए जो main exam आपको देना है सेपरेट टाइमिंग है। सेपरेट टाइमिंग का मतलब, इस पर फिर से आता हूं, देखिए इनके लिए अलग-अलग ये 35 मिनट्स, 35 मिनट्स, 45 मिनट्स, 45 मिनट्स, उतने समय में आपको वो सेट देना है। सेपरेट टाइमिंग है। नेगेटिव मार्क्स है, पता है 1/4 मार्क्स है, जो क्वेश्चन का जितना मार्क्स रहेगा 1/4 कटेगा हर रॉन्ग नंबर के लिए। लेकिन ये मैं क्यों दिखा रहा हूं, minimum percentage marks on aggregate है टोटल। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो कि no minimum qualifying marks for individual subject.
यानी कहने का मतलब यह है, और मेरिट लिस्ट तो स्टेट वाइज और कैटेगरी वाइज बनता है, यानी कहने का मतलब यह है कि ये जो स्ट्रैटेजी होगी आपको उत्साह आ जाएगा, सिर्फ सही बात सुनते सुनते, समझते समझते, मतलब मजा आ जाएगा, कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आप पास करने जा रहे हैं। अगर 103 या 104 मार्क्स मान लीजिए, 52%, 104 मार्क्स मान लीजिए, तो आप किसी में जीरो भी लाएंगे तो पास कर सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है। No sectional cut off, overall है। एसबीआई पीओ में भी यही है, एसबीआई के क्लर्क में भी यही है, जबकि आईबीपीएस में ऐसा नहीं। तो आप ध्यान दीजिए, मैं तो ये एपिसोड बना रहा हूं स्पेशली क्वांट को एनालाइज करने, करने को लेकर के, उसके सारे क्वेश्चंस को एनालाइज करूंगा लास्ट ईयर का और इस ईयर का बताऊंगा लास्ट में। उसके पहले जो और चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो मैं बात कर लेता हूं, समझ गए? अब क्वांट का डिस्कशन करने के पहले एक ओवरऑल बात सुनिए। फर्स्ट है जनरल फाइनेंशियल अवेयरनेस और सेकंड है जनरल इंग्लिश। बहुत इंपॉर्टेंट बात, जनरल इंग्लिश नहीं पढ़ेंगे आप। सुनिए मैं क्या बोल रहा हूं, ये जो 10 डेज है इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है टाइम बहुत बहुमूल्य है, precious. इस समय के एक एक मिनट का कैसे इस्तेमाल करें ये आपको सोचना है। वेस्ट नहीं जाए ये नहीं, सदुपयोग कैसे करें। इसमें मेहनत करने से इतना गेन होगा और इसमें मेहनत करने से उससे ज्यादा गेन होगा। गेन दोनों जगह हो रहा है, लेकिन मैं इस पर मेहनत करूंगा क्योंकि मुझे समय का सदुपयोग करना है। इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इन 10 डेज के लिए नहीं है। क्यों? क्योंकि कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, एक तो मजबूरी नहीं है, दूसरी बात कि हमें मार्क्स चाहिए, मार्क्स चाहिए, मार्क्स चाहिए। जिनकी इंग्लिश स्ट्रांग है उनको पढ़ने की जरूरत नहीं, और जिनकी इंग्लिश वीक है उनको भी पढ़ने की जरूरत नहीं। 10 डेज में पढ़ के ऐसा क्या हासिल कर लेंगे? अच्छा है वो मेहनत कहीं और करें। मजबूत है तो भी पढ़ने की जरूरत नहीं, कमजोर है तो भी पढ़ने की जरूरत नहीं। पहला सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट जो इस वीडियो का है कि आप जनरल इंग्लिश इन 10 डेज में नहीं पढ़ेंगे। मैं हमेशा के लिए नहीं बोल रहा हूं, इंग्लिश तो पढ़ना ही है, किसी भी एग्जाम के लिए पढ़ना है, लेकिन सवाल है इन 10 डेज के मैक्सिमम यूटिलाइजेशन का, जिससे हम मैक्सिमम मार्क्स ला पाएं।
जनरल इंग्लिश नहीं पढ़नी है, नहीं पढ़नी है, नहीं पढ़नी है। जितना मार्क्स आ सके आ जाए, या जितना ज्यादा ले आए, जिनका स्ट्रांग है ले आए। जनरल इंग्लिश नहीं पढ़नी है, नहीं पढ़नी है, नहीं पढ़नी। तो पढ़ना क्या है? जनरल अवेयरनेस, फाइनेंशियल अवेयरनेस। सबसे पहली बात, सबसे ज्यादा जोर आपका इस पर होगा। इन 10 डेज में जितना पढ़ सकते हैं पढ़िए। ये सेक्शन आपको जीत दिलाएगा। नंबर 1, नेगेटिवली इसको नहीं पढ़ना है, पॉजिटिवली इसको सबसे ज्यादा पढ़ना है। खूब पढ़िए, खूब पढ़िए, खूब पढ़िए। आपका आधा समय, जितनी देर आप एक दिन में पढ़ते हैं, उसका 50% टाइम इस पर लगाइए। इस पर मिलने वाला एक एक नंबर आपको सफलता की ओर ले जाएगा, कंपैरेटिवली दूसरे की तुलना में। समझ गए? अब बाकी बचा दो सेक्शन, इनके लिए मैं स्टूडेंट की दो कैटेगरी बनाता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट है इन 10 डेज का जो समय है इसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन। जिनका क्वांट स्ट्रांग है वो क्वांट पर ध्यान देंगे, जिनकी रीजनिंग स्ट्रांग है वो रीजनिंग पर ध्यान देंगे। जिनकी रीजनिंग स्ट्रांग है उनके लिए तो और अच्छी बात है, 60 मार्क्स का पेपर है। अगर वो इंग्लिश मीडियम के हैं तब तो वो पास कर रहे हैं। रीजनिंग स्ट्रांग हो, इंग्लिश स्ट्रांग हो, इंग्लिश मीडियम के हो, जनरल अवेयरनेस में कुछ भी कर जाएं, क्वांट में कुछ भी बना लें, उनका सिलेक्शन तो श्योर है। लेकिन जिनका क्वांट स्ट्रांग है, और ये वीडियो भी स्पेशली उन्हीं के लिए है, वो क्वांट पर ध्यान देंगे, क्योंकि जो वीक होगा उसको इन 10 दिनों में स्ट्रांग नहीं बनाया जा सकता। और एग्जाम में कोई क्वेश्चन तब बनता है, तब सॉल्व होता है जब आप, आपका कमांड होता है उस चैप्टर पर। पढ़ लेना अलग बात है, कमांड हासिल करना अलग बात है। ये मेन का एग्जाम है, क्वेश्चन का डेप्थ होना है। यानी जो वीक है उसको 10 डेज पढ़ते रह जाएंगे, कुछ हासिल नहीं होगा। इसीलिए जो वीक है उसको छोड़ दीजिए, नहीं पढ़ना। कहने का मतलब ये कि इन दोनों में से अगर आपका क्वांट स्ट्रांग है तो रीजनिंग में जो बहुत जरूरी है, जो आप जानते हैं उसको ही सिर्फ रिवाइज कीजिए, थोड़ा बहुत एक डेढ़ घंटे रोज दीजिए बस।
और अगर आपकी रीजनिंग स्ट्रांग है तो क्वांट में आप एक डेढ़ घंटे से ज्यादा मत दीजिए। समझ गए ना, दो भाग मैंने किया। अगर रीजनिंग स्ट्रांग है तो सिर्फ रीजनिंग पर ही जोर देना है, क्वांट पर एक से डेढ़ घंटा बहुत है। और अगर क्वांट स्ट्रांग है तो क्वांट पर ही जोर देना है, रीजनिंग में एक डेढ़ घंटा बहुत है। इंग्लिश को मैंने पहले ही काट दिया है, ये वाला आप पढ़ेंगे, जितना समय जिसको मिलता है दिन भर में पढ़ने का उसका 50% जनरल अवेयरनेस में देंगे, बाकी जो 50% बचा उसमें समझ लीजिए उस 50% का 80% आप उसमें देंगे जो स्ट्रांग है और 20% उसमें देंगे जो कि वीक है। ये स्ट्रैटेजी का मेन पार्ट है। बोलिए, ये समझ में आया? इसके बाद आइए मैं बात करता हूं, ये तो समझ गए। ये मैंने पहले ही कहा, जनरल इंग्लिश नहीं पढ़ना है, मजबूत है तो भी कमजोर है तो भी। जनरल फाइनेंशियल अवेयरनेस ही पढ़ना है, क्योंकि 50% वेटेज मैं उसको ही दे रहा हूं। और अब मैं लास्ट ईयर के क्वेश्चन का पोस्टमार्टम करता हूं, इससे इस साल का पता चलेगा। आइए इधर देखिए, लास्ट ईयर जो 50 क्वेश्चंस आए थे पहले उसको समझ लीजिए। डीआई सेट 3 थे, मतलब ऐसा ही नहीं आएगा, लेकिन कैसा आएगा उसका ये डायरेक्शन बता रहा है। मैं ये भी बात करूंगा कि किस तरह के चेंजेस होंगे, ठीक है। तो डीआई सेट 3 आए, एनालाइज करता हूं तीनों का। टोटल क्वेश्चंस कोई जरूरी नहीं रहता है, इसमें 6 5 6 थे, 5 5 5 भी हो सकता है ये, और कैसलेट 1, यानी इन जनरल 20 होता है, 22 आए थे, वो 20 हो सकता है, 21 हो सकता है, 22 हो सकता है, जो भी हो। कैसलेट डेटा एनालिसिस का पार्ट है, समझ लीजिए ये लगभग 40%, 44% हुआ, लेकिन 40% के आसपास क्वेश्चंस यहां से आए, ठीक है। उसके बाद आप बोलते हैं ना क्या पढ़ें, किसको ज्यादा जोर दें। आपने देखा ना स्ट्रेटजी का मेन पार्ट कहां था और अब यहां भी कहां रहेगा क्वांट में, वो मैं दिखाता हूं। पहले आप देखिए क्वांटिटी 1 क्वांटिटी 2, जिसको हम मिसलेनियस इनइक्वालिटी कहते हैं, इससे 4 क्वेश्चंस आए। पहले ये देख लीजिए, डेटा सफिशिएंसी से 5 आए, तो कोई जरूरी नहीं है, इससे भी 5 आ सकते हैं, इससे भी 5 हो सकते हैं, इससे भी 4 हो सकता है। ये 4 5 ये एग्जाम बोर्ड पर डिपेंड करता है। और मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स 11 आए, समझ गए, ये टोटल आएगा, ठीक है, ये टोटल आए, ये क्वेश्चंस आए। और नंबर सीरीज अच्छा, नंबर सीरीज कहीं चला गया, सेवन क्वेश्चंस नंबर सीरीज से है, ठीक है, इसमें मिसिंग हुआ है। नंबर सीरीज जो है, नंबर सीरीज इससे सेवन क्वेश्चन आए, ठीक है, इससे सेवन क्वेश्चन आए। तो ये कुल मिलाकर के क्वेश्चंस रहे। रॉन्ग नंबर सीरीज था, ठीक है, रॉन्ग नंबर सीरीज और इससे सेवन क्वेश्चंस आए। अब सुनिए, कौन से चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चन आए, तो आप जानते हैं कि ये दरअसल चैप्टर ही है। देखिए क्वांटिटी वन क्वांटिटी टू है, <coughs> डेटा सफिशिएंसी है। पहले डायरेक्ट जो मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स आए वो देखिए, probability, mixture and alligation, partnership, train, time and work, mensuration, problem based on ages, और आगे मैं पढ़ता हूं। पर मैंने कलर क्यों चेंज कर दिया, ये तो है मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स, बहुत इंटरेस्टिंग है। आईबीपीएस आरआरबी पीओ का मेन अभी आप देने जा रहे हैं, उसमें, उसमें आपको पता है यही क्वेश्चंस आए लास्ट ईयर, यानी ये क्वेश्चन आए। इसमें एक कहीं, अ, आपका मेंसुरेशन का है जो टू क्वेश्चंस है, नहीं तो ऐसा ही है, पार्टनरशिप से टू है, नहीं तो ऐसा ही है। और percentage, profit and loss, SICI, number system, थोड़ा गौर कीजिए, देखिए आप मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स में ये देखिए आप, probability, mixture alligation, partnership, train, time and work, mensuration, problem based on ages, percentage, profit and loss, SICI और नंबर सिस्टम का एक क्वेश्चन था, हो गया। लेकिन डेटा सफिशिएंसी किसको बोलते हैं? वही चैप्टर को। प्रोबेबिलिटी, देखिए प्रोबेबिलिटी से यहां भी आया था, यहां भी आया, पार्टनरशिप यहां भी आया था, यहां भी, प्रॉफिट एंड लॉस यहां भी आया था, यहां भी, एसआईसीआई यहां भी आया था, यहां भी, और मेंसुरेशन यहां भी आया था, यहां भी। चैप्टर का ही ना क्वेश्चन है। क्वांटिटी वन क्वांटिटी टू, इसमें परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन से आया था। देखिए प्रोबेबिलिटी से यहां आया तो परमुटेशन कॉम्बिनेशन से वहां आया। एसआईसीआई प्रॉफिट एंड लॉस ये बाकी दोनों जगहों पर भी आए, यहां भी आया। बोट एंड स्ट्रीम, एजेस इधर भी आए थे। यानी कुल मिला के चैप्टर्स यही हैं जो जिसको आपको पढ़ने हैं। थोड़ा चैप्टर में इधर उधर होता है, टाइम एंड डिस्टेंस तो दिख नहीं रहा है, इसीलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि कैसलेट टाइम एंड डिस्टेंस पर आया।
और ट्रेन के रूप में एक क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, जो एक तरह से टाइम एंड डिस्टेंस का ही पार्ट है। एग्जाम बोर्ड कभी ऐसा नहीं करता कि कुछ चैप्टर्स पढ़ करके आप पास कर जाएं। एग्जाम बोर्ड पूरे सब्जेक्ट पर आपका कमांड देखता है और इसीलिए ये स्थिति है। मैंने उन स्टूडेंट्स के लिए जिन, जिनका क्वांट स्ट्रांग है, मैं चाहता हूं 50 में 40 प्लस करें और इसी टारगेट के साथ बात कर रहा हूं। पास करने के लिए जनरल अगर बा-, बात कीजिए तब तो बहुत कम, समझ लीजिए 26 चाहिए 50, 26 चाहिए 50 में, लेकिन आपको इसमें ज़्यादा स्कोर करना है क्योंकि क्वांट आपका स्ट्रांग है, आपको 50 में 40 लाना है, 40 प्लस लाना है, तो डीआई पर आप जोड़ देंगे। डीआई पर मैं बात करता हूं, रुक जाइए, ये चैप्टर तो समझ गए। मेरा सिर्फ ये कहना है कि टाइम एंड डिस्टेंस पर यहां पर नहीं आया, ये आया तो हो सकता है कि प्रोबेबिलिटी या दूसरे चैप्टर पर ये कैसलेट हो और टाइम एंड डिस्टेंस से यहां क्वेश्चन आए। एवरेज से सीधा क्वेश्चन नहीं आया तो इस बार एवरेज से आना चाहिए। और पाइप्स एंड सिस्टर्न से नहीं आया था लास्ट ईयर, तो इस ईयर आना चाहिए। बोट एंड स्ट्रीम से एक ही क्वेश्चन दिख रहा है यहां पर, मेरा अनुमान है कि 2 क्वेश्चंस आएंगे और अगर 2 यहां नहीं आए तो कोई डीआई उस पर बेस कर सकता है या कैसलेट भी बेस कर सकता है। यानी बोट एंड स्ट्रीम का वेटेज बढ़ने वाला है इस एग्जाम में, टाइम एंड डिस्टेंस का वेटेज बढ़ने वाला है, बाकी सबों का वेटेज तो पहले से है, वो तो रहेगा ही। डीआई पर आइए बात करते हैं। ट्रेंड क्या है देखिए, 3 डीआई सेट्स आए, मिसिंग डीआई आया, लेकिन एक अलग तरह के सिचुएशन में डेटा है। Number of notes, 20 rupees note, कटे फटे नोट्स, इसको चेंज करने जाते हैं, कितना रिटर्न मिलता है, मतलब चेक हो रहा है कि आप कितना जानते हैं, एनालिसिस करने आपको कितना आता है। एक पाई डायग्राम आया जो एक तरह से जनरल था, जैसा आता रहा है, लेकिन सेट 2 में 3 में एक मल्टीपल बार डायग्राम आया, वो भी न्यू टाइप का है। पासपोर्ट के लिए आप आवेदन करते हैं, एप्लीकेशन कर देते हैं, न्यू पासपोर्ट के लिए, ओल्ड पासपोर्ट के रिन्यूअल के लिए, और बहुत अच्छा एनालिटिकल रियल में मेंस लेवल का वो डीआई सेट है। ऐसा ही कुछ नया आएगा।
उसका फॉर्म कुछ भी हो सकता है, वो फॉर्म मल्टीपल बार डायग्राम लिखा लिखा गया है यहाँ, लेकिन मल्टीपल बार डायग्राम बोलने से पता नहीं चल रहा कि रियल में क्वेश्चन कितना खूबसूरत था लास्ट ईयर का, मतलब एक रिन्यूअल है, दूसरा नया वाला है। न्यू में फिर मेल फीमेल परसेंटेज है, मतलब एक जबरदस्त टीआई था, एक तरह से ट्रेंड टुवर्ड्स मेन जैसा है जो एसबीआई पीओ में होता है, एकदम ऐसा नहीं है लेकिन उसी की ओर जाता हुआ है। बोलिए, ये समझ में आया? आपको समझ में भी आ गया होगा कि मैंने क्या रणनीति बनाई है, क्यों बनाई है। आपको समझ में ना आए तो इस वीडियो को दोबारा आप देखेंगे तो समझ में आएगा कि किन चीज़ों पर मैंने जोर दिया। ठीक है, अंत में सब कुछ बताने के बाद जो निष्कर्ष निकलता है वो आपके सामने है। अवॉइड मॉक टेस्ट मैंने पहले नहीं कहा, क्यों? हो सकता है भड़क जाए, मैं तो बार बार कह रहा हूं, पहली बार नहीं कह रहा। मॉक टेस्ट आप देते होंगे, मैं विरोध करता रहा हूं, दोनों अलग बात है। मॉक टेस्ट देने की इच्छा है दीजिए, लेकिन इन टेन डेज में मॉक टेस्ट को हाथ नहीं लगाएंगे। समझ लीजिए मेरी ओर से चेतावनी है। वन मंथ बचेगा, टू मंथ बचेगा, सिक्स मंथ के लिए प्रिपरेशन करेंगे तो जाइए दीजिए, कम नुकसान होगा, उतना नुकसान नहीं होगा, जो नुकसान होगा शायद आप भरपाई कर दें, तो उस पर मैं ज़्यादा नहीं कहने जा रहा, कभी भी मैं दबाव नहीं डालता। लेकिन इन टेन डेज में जिन्होंने मॉक टेस्ट दिया उनके चांसेस कम हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपने देखा कि इन टेन डेज में जिन चीजों को पढ़ना है उसके लिए आपके पास टाइम बहुत कम है। टेस्ट करके क्या कीजिएगा अपना महा टेस्ट तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को है ही, बताइए ना पहले। मॉक टेस्ट मतलब टेस्ट, मैंने कितना पढ़ा, अरे क्या कितना पढ़ा, अचानक से भी रिजल्ट आया है कोरोना के बाद, टेन डेज में एग्जाम है, अब मैं अपना टेस्ट करूं कि पढ़ूं? दवा खाइए, दवा खाइए, फीवर उसी दिन उतर जाएगा। सिर्फ टेस्ट टेस्ट करने से कुछ नहीं होगा। मॉक टेस्ट को आप हाथ नहीं लगाएंगे, ये मेरी ओर से इंस्ट्रक्शन है इन दस दिनों में। उसके बाद फिर जो मन में आए कीजिए।
मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जो भी मैंने सलाह दी उसका आधार क्या है? आपका समय मूल्यवान है, टाइम is precious. एक एक मिनट सोच समझ कर खर्च करें। ये परीक्षा वास्तव में टाइम मैनेजमेंट की परीक्षा है, एग्जाम हॉल में भी और एग्जाम के लिए, main exam के लिए बचे इन 10 दिनों के लिए भी। आप स्टूडेंट्स लगातार रिजल्ट के बाद कमेंट कर रहे थे कि स्ट्रैटेजी बताइए, तो इंडिविजुअली मैं कितना बताता, कितना व्हाट्सएप पर लिखूं, कितना करूं, और उतना करना भी संभव नहीं है। मुझे उम्मीद है कि आप जो चाहते थे वो आपको मिल गया। मुझे उम्मीद है कि इस डायरेक्शन में चल करके आप अपने मेहनत को ज्यादा उपयोगी, यूजफुल बना पाएंगे और चांसेस को मैक्सिमाइज कर पाएंगे। All the best.